तो हम सभी खुद को गेमर्स के रूप में पहचानते हैं, सही? लेकिन क्या हमने कभी खुद से सवाल किया है कि वो क्या चीज़ है जो एक गेम को ग्रेट बनाती है? क्या वो एफ पी एस गेम्स में प्रोटैगनिस्ट की आंखों के माध्यम से दुनिया को देखने का अनुभव की थ्रिल है, या एक इंटरैक्टिव स्टोरी टेलिंग कहने में नैरेटिव प्रोडक्शन, कैरेक्टर्स की यूनिकनेस, उसकी बिहेवियर और रियल टाइम रिएक्शंस की उमंगे, उत्साहों को अनुभव करने की भावना है, या ये एक आर पी जी गेम में पाई जाने वाले नायक, खलनायक, प्यार, विश्वासघात, दोस्ती, दुश्मनी, रोमांस या एडवेंचर को पाने की खुशी है, या ये ऑनलाइन गेम्स की डाइवर्जन को, फ्रेंडशिप और कोऑपरेशन को डेमोन्स्ट्रेट करता है? इसका उत्तर यह है कि हम सभी अलग तरीके से बने हैं, डिफरेंट है, और ये वही यूनिकनेस है जो हमें सबको एक बनाती है, हमें गेमर्स बनाती है। और यूनिकनेस की मेरी खोज ने मुझे जे आर पी जीज तक पहुंचा दिया और ये समझाया कि वो वेस्टर्न आर पी जीज से इतने अलग क्यों है। दोस्तों, मैं अपनी Monster Hunter Stories टू की रिव्यू आपके सामने पेश करता हूँ।
には届かない雑音の狭間、ゆりかご火の跡。私が祈る時、それは熱を帯びる。私が叫ぶ時、それはそれは声を奪う。私が生きる時、それは乱れない。放つのごとく。
दोस्तों, मेरा नाम है इमरान और neuromancer मॉन्स्टर हंटर की जादुई दुनिया में आपका स्वागत करता है, जहां सूरज इतना चमकीला है कि इसने मेरी आंखों को थपथपाया, जहां मॉन्स्टर्स उड़ते हैं, तैरते हैं, दौड़ते हैं और <laughs> आपको समझते भी हैं। इस वीडियो में मैंने गेम की कहानी, graphics, combat mechanics, game play mechanics, customization, sound design, multiplayer elements और शॉर्टकमिंग्स से लेकर गेम के सभी पहलुओं को गहराई से चर्चा की है। तो प्लीज वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में वो सब कुछ है जो Monster Hunter Stories टू खेलने से पहले आपको जानने की जरूरत है। साथ ही मैं वीडियो के अंत में ब्लैक स्काईलैंड गिव अवे के विनर की घोषणा करूंगा, इसलिए देखते रहें। हमेशा की तरह मेरी कंटेंट फ्री है और हमेशा ही रहेगी, लेकिन एक लाइक और एक शेयर से मुझे मोटिवेशन मिलेगी और चैनल को काफी मदद। और मुझे गेमिंग रिव्यूज, एनालिसिस वीडियोस बनाना काफी पसंद है, सब्सक्राइब करने से और नोटिफिकेशंस को ऑल पे सेट करने से आप मेरे अपलोड्स मिस नहीं करेंगे। आइए Monster Hunter Stories to को करीबी से परखते हैं।
先に行ければ
आप रेड नाम के एक महान मॉन्स्टर राइडर के डिसेंडेंट है। एक सीजन्ड मॉन्स्टर हंटर बनने की आपकी खोज में आप एना नाम के एक रहस्यमय चरित्र से मिलते हैं। एना आपको पहचान जाती है और क्योंकि आपकी आंखें आपके दादा रेड से काफी मिलती है। रेड ने एना को एक एक्सट्रीमली रेयर मॉन्स्टर एग, एक रैथलॉस एग सौंपा था। लेजेंड्स के अनुसार एक रैथलॉस ही दुनिया में डेथ और डिस्ट्रक्शन लाने वाला है, ऐसी प्रेडिक्शन की गई थी। लेकिन जब एना बदले में आपको रैथलॉस की एग को सौंपती है तो आप उसके प्रति शुरुआत से ही एक यूनिक इनसेपरेबल बॉन्ड और लगाव, एक अटैचमेंट को महसूस करते हैं। आइलैंड को हिला देने वाली कुछ अनजानी अबनॉर्मलिटीज की जांच करते हुए वो एग हैच कर जाती है। काफी अलग से मार्किंग्स और काले पंखों के साथ ना उड़ पाने वाला एक रैथलॉस दुनिया में दाखिल होता है और एक खूबसूरत यात्रा शुरू होती है। एक खूबसूरत दोस्ती, एक खूबसूरत कहानी जिसमें एक्सेप्टेंस और टॉलरेंस की थीम्स है, जो एडवेंचर में लिपटा हुआ है और एक टिपिकल जे आर पी जी शुरू होती है। और अगर आपने how to train your dragon देखा है तो आप जानते हैं कि Monster Hunter Stories खेलते समय आप एक अमेजिंग राइड के लिए तैयार हो रहे हैं। पहली Monster Hunter Stories Nintendo three D S पर रिलीज की गई थी और इससे पहले कि आप पूछे, नहीं, आपको सीक्वल खेलने के लिए Monster Hunter Stories वन को खेलने की जरूरत नहीं है। कुछ रिटर्निंग कैरेक्टर्स हैं लेकिन गेम उन्हें अच्छी इंट्रोडक्टरी सेक्शंस और स्क्रीन टाइम देता है। इसमें कोई शक नहीं है कि the Legends of Zelda Breath of the Wild ने गेमिंग की दुनिया पर एक लास्टिंग इंप्रेशन छोड़ चुकी है और मॉन्स्टर हंटर कोई एक्सेप्शन नहीं है। आर्ट स्टाइल सिमिलर है, ओपन वर्ल्ड दिखने में समान लगता है और मेरे लिए ये एक विजुअल ट्रीट था। ये लाइटिंग में, शेडिंग में, कैरेक्टर्स के एक्सप्रेशन में दिखाई देती है। Cel shading art style Pokemon के लिए श्रद्धांजलि है और दिखने में गॉर्जियस लगता है। मैंने गेम को अल्ट्रा सेटिंग पर खेला और बिना किसी एफ पी एस ड्रॉप्स के साथ लगातार seventy to eighty F P S hit किया। तकनीकी रूप से गेम सॉलिड है। ये ऐसी चीज है जिसकी हम हमेशा कैपकॉम गेम से उम्मीद कर सकते हैं, चाहे वो एक रेजिडेंट एविल विलेज हो या वो एक डेविल मे क्राई गेम हो। Graphics पर चर्चा करते समय मुझे अपने द्वारा देखे जाने वाले लोकेशंस के बारे में बात करनी पड़ेगी। बस्तियों के बाहर के लोकेशंस थोड़े बंजर लगते हैं जिनमें सिर्फ आइटम्स को स्कैवेंज करना या मॉन्स्टर्स से लड़ना होता है। मेरा मतलब है, मुझे गलत मत समझना, वो अभी भी अच्छे लगते हैं, लेकिन the real meat of the game तब सामने आता है जब आप सेटलमेंट्स और विलेजेस का दौरा करते हैं। And my god, they are a sight to behold. उदाहरण के तौर पर द हलंका विलेज पर्सनालिटी से चमकता है। आप स्ट्रॉ हट्स देखेंगे जिनसे पतंगों की तरह रस्सियों से जुड़े मॉन्स्टर्स की रेप्लिका हवा में लहराते हैं। एन पी सीज की भी एक डेली रूटीन है, पर वो रूटीन मोनोटोनस नहीं होती है। ऐसे व्यापारी हैं जिनके पास बेचने के लिए वेयर्स और परचेज के लिए अपग्रेड्स हैं। एक रेगुलर हर्ब की व्यापारी एक कॉस्ट्यूम पहनती है जो देखे जाने वाली एम्बियंस को सूट करती है और हार्बर की एक बोट पर अपनी वेयर्स बिक्री करती है। आप वहाँ मछलियों की अलग अलग वैरायटीज और रंगों को देख सकते हैं, फलों से भरे टोकरियां देख सकते हैं और बच्चे जो अपने पैरों के नीचे पानी में तैरते छोटी मछलियों को एग्जामिन करते हैं को भी देख सकते हैं। आर्मरर को एनविल पर हथियार बनाते हुए देखा जा सकता है। पहले से बनाए गए हथियार को शोकेस किया जाता है और जिंदा आग से गुनगुनाते फायरप्लेस उनके साथ बातचीत करते हुए एक इंस्टेंट डिलाइट प्रदान करती है। एक लेजरली हंटर को खुद से बुदबुदाते हुए देखा जा सकता है और वो घूमता रहता है। वो आपकी उसकी लाउड मम्बलिंग पर गौर करना पसंद नहीं करता है, लेकिन जब अंजनाथ एक फेरोशियस मॉन्स्टर की साइटिंग होती है तो वो आपको अपनी चिंता का खुलासा भी करता है। कुछ और season N P C monster riders कभी कभी आपको जंगलों में जिंदा रहने के तरीके के बारे में टिप्स देते हैं। गेम में थोड़ी और आगे आप एक गांव का दौरा करेंगे। यहाँ मैंने एक देखभाल करने वाली प्यारी छोटी बच्ची को देखा जो एक ऑस्ट्रिच पर आराम कर रही थी। एक गांव के बीच मैंने एक डायनासोर को पेड़ों से फल खाते हुए देखा। एक छोटे से कुएं के चारों ओर खेलने कूदने वाले बच्चे को देखा। पीस और सेरेनिटी पर नजर रखते हुए इंसान द्वारा उड़ाने जाने वाले मॉन्स्टर्स को देखा। फलों की टोकरी ले जाने वाली एक महिला मुझे बाद में गेम के एक अमेजिंग बो एंड एरो के बारे में ज्ञान देती है। इन सब चीजों ने मुझे Monster Hunter Stories टू की दुनिया के बारे में परवाह करने के लिए मजबूर कर दिया और मैं हर लोकेशन को और बारीकी से डिस्क्राइब कर सकता हूँ, लेकिन मेरा इरादा इस रिव्यू को एक क्रिटिक बनाने का नहीं है, लेकिन आप समझ सकते हैं कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। मॉन्स्टर हंटर के विलेजेस एक cute cel shaded anime art style, एक proper living breathing small scale Witcher three जिनमें लाइकेबल कैरेक्टर्स हैं उनके जैसा है। Monster Hunter Stories two regular Monster Hunter game से दूर चला जाता है जहां तक कॉम्बैट का ताल्लुक है। ये गेम एक पोकेमॉन गेम की तरह है जहां आप अलग मॉन्स्टर्स को कभी इकट्ठा कर रहे हैं या कभी उनसे लड़ रहे हैं, कुछ लवेबल और एंगेजिंग स्टोरी एलिमेंट्स के साथ। गेम में classic J R P G turn based combat mechanics जैसे फाइनल फैंटेसी और पर्सोना गेम्स को फीचर करता है, जो real life rock paper scissors concept पे आधारित है। अटैक्स के तीन वेरिएशंस होते हैं, पावर, स्पीड और टेक्निकल। पावर टेक्निकल अटैक्स को बीट करता है, टेक्निकल अटैक स्पीड को बीट करते हैं और स्पीड पावर को। अगर आप और आपके पेट मॉन्स्टी के अटैक करने की आइडिया सेम हो और अटैक व्हील से एक ही टाइप के जैसे पावर अटैक्स चूज करते हैं तो आप डबल अटैक परफॉर्म करेंगे और एनिमेशंस की क्वालिटी अमेजिंग होती है। अगर कोई मॉन्स्टर आपको निशाना बना रहा होता है और आप उसे वापस निशाना बना रहे होते हैं तो एक हेड टू हेड ट्रिगर होता है। अगर आप इसे जीत लेते हैं तो आपको डैमेज कम होगा और ओपोनेंट को डैमेज ज्यादा। साथ ही कॉम्बैट के दौरान मॉन्स्टीज ऑप्शन से आप चुन सकते हैं कि आपके मॉन्स्टी को कौन सा स्पेशल अटैक करना चाहिए, इसलिए आप कॉम्बैट को माइक्रो मैनेज भी कर सकते हैं। एक मैकेनिक है जिसे किनशिप गॉज कहा जाता है। ये नीले गोल आकार का गॉज है जो हर बार जब आप सक्सेसफुल अटैक करते हैं तो भर जाता है। ये किनशिप गॉज एक स्पेशल मीटर है जो आपको राइट जैसे अमेजिंग मूव्स परफॉर्म करने की ऑप्शन देता है, जहां आप अपने मॉन्स्टी को माउंट कर सकते हैं। स्पेशल अटैक्स की लिस्ट से राइडर स्किल्स परफॉर्म कर सकते हैं। और हाँ, किनशिप स्किल भी तब होता है जब आप पहले से ही अपने मॉन्स्टी की सवारी कर रहे होते हैं और यहाँ डबल किनशिप भी मौजूद है। आप बिना अपने टर्न लूज किए हुए अपने वेपन्स और मॉन्स्टीज को बेहतर वर्जन के लिए स्विच भी कर सकते हैं। कभी कभी जब आप अपनी दुश्मन के मूव सेट्स की पैटर्न्स को सीख लेते हैं, उदाहरण के लिए एक मॉन्स्टर ज्यादा स्पीड फोकस होता है और आपको टेक्निकल अटैक्स का इस्तेमाल करने की जरूरत होती है, तो मॉन्स्टर्स एक रेज स्टेट में दाखिल हो जाते हैं। यहाँ दुश्मन अपने अटैक्स पैटर्न्स को बदल देते हैं और चीजें काफी इंटेंस हो जाती है। तो बैटल्स में मल्टीपल फेजेस होते हैं, जैसे कि कोई एनिमे, आपके पसंद के हमले, वेपन्स, आर्मर्स, मॉन्स्टीज आपकी जीत में एक जरूरी भूमिका निभाते हैं। साथ ही रैंडमली ढंग से एक डुअल अपॉर्चुनिटी खुद को पेश करती है और इस डुअल को जीतने के लिए आपको बार बार ए बटन मैश करना पड़ता है और ये किनशिप गॉज को भरता भी है। आपके पास छह अलग अलग प्रकार के हथियार हैं जो मेली वेपन से लेकर रेंज वेपन्स तक रेंज करते हैं। ये slash type great sword, blunt type hammer, pierce type bows और कई अन्य हैं। फाइट्स के दौरान आप मॉन्स्टर पार्ट्स को तोड़ सकते हैं और मॉन्स्टर्स को एक सर्टेन अटैक को इस्तेमाल करने से रोक सकते हैं, जैसे कि टेल अटैक्स। और हाँ, आप उस मॉन्स्टर पार्ट्स के इस्तेमाल से यूनिक वेपन्स और आर्मर्स को बना सकते हैं। आप कॉम्बैट के दौरान ट्रैप्स और पोशंस जैसे आइटम्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो पेपर पर चाहे ये एक नॉर्मल टर्न बेस्ड कॉम्बैट की तरह लग सकता है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा लेयर्ड है, इसमें काफ़ी डेप्थ है, इसे सीखना मज़ेदार है और इसे एग्जीक्यूट करना सेटिस्फैक्ट्री है। Combat की तरह मेरे गेम प्ले के दौरान मुझे गेम प्ले में भी काफ़ी डेप्थ मिली। आपको मॉन्स्टर हंटर की वर्ल्ड में पाए जाने वाले मॉन्स्टर लेयर से अनहैच्ड मॉन्स्टर एग्स को ढूंढना पड़ता है और आप गेम में एक सौ बीस से भी ज़्यादा मॉन्स्टर्स को पा सकते हैं। और यकीन मानिए, ये काफ़ी ज़्यादा मॉन्स्टर्स हैं जिनको आपको टेम करना है और उनकी एबिलिटीज़ को हार्नेस करना है। कुछ मॉन्स्टर्स तैर सकते हैं, कुछ चट्टानें तोड़ सकते हैं, कुछ उड़ सकते हैं, कुछ कूद सकते हैं, कुछ में आग जैसे एलिमेंटल अटैक्स होते हैं। इसलिए आपको वो चुनना होगा जो आपकी प्ले स्टाइल को सूट करता है और आपकी जर्नी में जो आपको मदद करेगा। जब आप गेम शुरू करते हैं तो मेन मिशंस में से एक एविडेंस नाम के लोकेशंस का दौरा करना भी शामिल है। यहाँ आपको रेयर मॉन्स्टर एग्स और बॉटल कैप्स को ढूंढना पड़ता है। बॉटल कैप्स को बाद में बस्तियों में और गाँव में स्पेशल आइटम्स और गियर्स के लिए एक फीलाइन मेलिंग्स इंक के साथ ट्रेड किया जा सकता है। गेम में फास्ट ट्रैवल मौजूद है और उन्हें मैप पर बिल्ली के पंजे के निशान द्वारा दर्शाया जाता है। उन्हें गेम में कैटावेनस कहा जाता है। ये आपको अपनी प्रोग्रेस को सेव करने की ऑप्शन भी देते हैं। स्टेबल्स वो जगह है जहां आप अपनी मॉन्स्टीज को हैच और पार्टीज को मैनेज कर सकते हैं। आपके एक्सपीडिशंस को पूरा करने के बाद आपके मॉन्स्टर्स एक्सपीरियंस गेन करते हैं और आपके साथ साथ लेवल अप भी करते हैं। आपको याद होगा कि विचर थ्री में आपके पास ग्राइंड स्टोन्स थे जो आपके वेपन्स को बीस परसेंट तक बफ करते थे। वेल, यहाँ आपके पास प्रेयर पॉट्स हैं जो आपको लगभग बीस से पच्चीस मिनट के लिए एक्स्ट्रा एक्सपी, एक्स्ट्रा डिफेंस या एक्स्ट्रा डैमेज देते हैं। जब आप टाउन्स का दौरा करते हैं तो क्वेस्ट बोर्ड्स आपका ध्यान आकर्षित करेंगे। ये साइड मिशंस हैं और वो आपको स्पेशल स्किल स्क्रॉल्स देते हैं जो आपके वेपन्स को एडिशनल एबिलिटीज प्रदान करते हैं।
Rite of channelling नाम का एक मैकेनिक्स भी यहाँ है जो आपके मॉन्स्टीज के लिए पावर अप्स जैसा काम करता है। खैर, एक समय आएगा जब आपको एहसास होगा कि आपका फेवरेट मॉन्स्टी एक मूव सेट को मिस कर रहा है जिसे आप दूसरे मॉन्स्टी में पसंद करते हैं। यहाँ आप दूसरे मॉन्स्टी को सैक्रिफाइस करके और अपने पसंदीदा मॉन्स्टी को एक नए मूव सेट दे सकते हैं। ये आपको अपने पसंदीदा मॉन्स्टी को अभी भी अपना फेवरेट बनाए रखने में मदद करता है, क्योंकि कभी कभी अपग्रेड करना हमेशा रिप्लेस करने से बेहतर होता है। Rite of channelling bingo bonuses भी देता है। जब आप जीन बोर्ड का इस्तेमाल करते हैं तो आप जीन टाइप को डायगोनली, वर्टिकली या हॉरिजॉन्टली रूप से मिला सकते हैं और पावर एबिलिटीज को मैक्सिमाइज भी कर सकते हैं। मैं एक्स को लूट करने के बारे में बात कर सकता हूँ, रेयर मॉन्स्टर्स के लिए पावर जीन्स कैसे प्रिपेयर करना, गेम्स के हार्ड मैकेनिक्स के बारे में बात कर सकता हूँ, पर मैं आपको अपने आप चीजों को एक्सप्लोर करना और कुछ नई चीजें डिस्कवर करने को कहूंगा, क्योंकि यहाँ काफी कुछ हो रहा होता है।
瞳私に見える。
वीडियो गेम्स की वर्चुअली गॉर्जियस दुनिया में, खास तौर पे आरपीजीज में, कस्टमाइजेशंस एक ऐसा एलिमेंट है जो हमें आगे बढ़ते रहने के लिए इंस्पायर करता है और <laughs> कभी कभी गेम को एंड करने के बाद भी। आइए कैरेक्टर कस्टमाइजेशन से शुरू करते हैं। आप अपने राइडर के body type, face shape, skin tone, hair style और कलर, आंखें, मुंह, मेकअप, आवाज और नाम कस्टमाइज कर सकते हैं। और ये यही खत्म नहीं होता है। आपका कंपेनियन नेवेरो, एक स्मार्ट लेकिन <laughs> बड़े मुंह वाला बिल्ली जो नहीं जानता है कि कब उसे चुप रहना है, <laughs> आप इसे भी कस्टमाइज कर सकते हैं। हर एक टाउन में आपका खुद का एक घर होता है। यहाँ आप अपना hair style, makeup, armour colour, एक अलग आर्मर लेयर में स्वैप और नेवेरो की आउटफिट को भी बदल सकते हैं। आप एक कैरेक्टर जिसका नाम कनेटिकैट है से मिलेंगे, जो कि कैपकॉम द्वारा ऑफर की गई डीएलसीज के लिए आपका इन गेम स्टोर है। तो और कस्टमाइजेशन ऑप्शंस आपको स्टोर में मिलेंगे, कुछ फ्री हैं और कुछ खरीदे जा सकते हैं। तो कस्टमाइजेशन डेफिनेटली फन है और आपको घंटों तक एंगेज रखेगी।
沈黙の
JRPGs के बारे में कुछ ऐसा है जो मुझे उनके करीब लाता है। वैसे तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं, लेकिन जेआरपीजीज में म्यूजिक डेफिनेटली एक हाईलाइट है। आपने मेरे वीडियोस में नियर ऑटोमेटा के लिए मेरी प्यार को देखा होगा, जो कि जेआरपीजीज में शायद one of the best musical scores है। Monster Hunter Stories two हालांकि नियर ऑटोमेटा के बराबर नहीं आता है, पर वो मेरी उम्मीद पर खड़ा उतरता है। जब आप गेम शुरू करते हैं तो आपका स्वागत इस सुंदरता से होता है।
Send to us from heaven, bring us hope and show the path to the future. Shining in the night, upon wings you'll fly, hope from the dark, brightening the sky, just like the sun, our salvation enlighten.
By you. Oh, sacred star, light our way.
Music आपकी जर्नी थोड़ा और स्पिरिचुअल बना देती है, आपको मोटिवेट करती है और आपको अपलिफ्ट भी करती है। कट सीन्स के दौरान डायलॉग डिलीवरी भी अच्छी तरह से कोरियोग्राफ की गई है और कैरेक्टर मॉडल्स को सूट करते हैं। Monster Hunter Stories two P V P और को-ऑप एलिमेंट्स भी जोड़ता है बेस गेम में, जहां आप अन्य राइडर्स के साथ या उनके खिलाफ खेलते हैं। ये ऑप्शंस क्वेस्ट बोर्ड्स के थ्रू ऑप्शनल क्वेस्ट द्वारा एक्सेस किया जा सकता है। ये एक रिव्यूअर होने का एक टफ स्पॉट है जहां मुझे अपने पर्सनल बायस को अलग रखने और एक रेगुलर गेमर के पर्सपेक्टिव से गेम को एनालाइज करना होता है। तो गेम में कुछ खामियां भी हैं, आइए इन्हें जानते हैं। गेम की दुनिया सुंदर है लेकिन ये बंजर है। मॉन्स्टर्स से लड़ने के अलावा, एग्स, लूट और आइटम्स कलेक्ट करने के अलावा और ज्यादा कुछ नहीं है यहाँ पर। ये एक मिस है क्योंकि कैपकॉम उनके द्वारा बनाई गई इस खूबसूरत दुनिया के साथ बहुत कुछ कर सकते थे। साइड क्वेस्ट ठीक है पर यादगार नहीं है, उनकी राइटिंग बेहतर हो सकती थी। जे आर पी जीज हमेशा अपनी रिच इमर्सिव स्टोरी टेलिंग के लिए जाने जाते हैं। Monster Hunter Stories टू में कहानी अच्छी है पर ये एक पर्सोना या फाइनल फैंटेसी या ड्रैगन क्वेस्ट के स्टैंडर्ड्स तक नहीं आती है और कहानी कुछ हद तक प्रेडिक्टेबल भी है। टर्न बेस्ड कॉम्बैट एक अच्छी मैकेनिक्स है लेकिन गेमर्स जो मॉन्स्टर हंटर्स की पहले गेम्स की रियल टाइम एक्शन को पसंद करते हैं उन्हें शायद ये पसंद नहीं आए। लेकिन ये पर्सनल चॉइस का मामला है क्योंकि कुछ प्लेयर्स को ये रेपिटेटिव लग सकता है। मेन कैरेक्टर के पास स्प्रिंट या जंप बटन का ऑप्शन नहीं है। यार मैंने ब्रेथ ऑफ the wild से लिंक को काफी मिस किया, तो एक्सप्लोरेशन मुझे लगा कि इन सब कारणों की वजह से रिस्ट्रिक्टिव थी। गेम में कोई माइक्रो ट्रांजैक्शंस नहीं है लेकिन बेहतर गियर्स और इक्विपमेंट को हासिल करने के लिए आपको अच्छी मात्रा में ग्राइंडिंग करनी पड़ेगी। गेम में एक जरूरी मैकेनिक लूटिंग एग्स है और कलेक्टिंग मॉन्स्टीज है जिसके लिए आपको रैंडमली जनरेटेड डंजन्स को एक्सप्लोर करने की जरूरत है। मुद्दा यह है कि वो रैंडमली जनरेटेड डंजन्स बस कॉपी एंड पेस्ट है और उनमें एक्सप्लोर करने के लिए ज्यादा कुछ नहीं है। Monster Hunter Stories to के मेरे खेलने के बाद मुझे कहना होगा कि मैंने अपने चालीस घंटे की प्ले टाइम को एंजॉय किया। गेम मॉन्स्टर हंटर सीरीज के रिच लोर और छिपे हुए नैरेटिव्स को जोड़ती है और इसे एक expansive layered in depth J R P G story और गेम प्ले एलिमेंट से मिलाती है। आप एक सौ बीस से अधिक मॉन्स्टीज से मिलते हैं, टेम करते हैं और भागीदार बनाते हैं। चुनने के लिए अनगिनत आर्मर और वेपन्स के साथ अमेजिंग क्राफ्टिंग और कस्टमाइजेशंस को अनुभव करते हैं। एक कंपेलिंग स्टोरी लाइन को एक्सपीरियंस करते हैं। हालांकि ये एपिक नहीं है लेकिन ये अच्छा है। उसके स्टोरी पॉइंट्स के जॉय और एगनी को महसूस करते हैं जब एक हॉन्टिंग और दिल को छू जाने वाली म्यूजिकल स्कोर हिट करती है। और इसमें इंटरेस्टिंग पी वी पी और कोऑप मैकेनिक्स को आप जोड़ दें। एक गेम जहां कोई माइक्रो ट्रांजैक्शंस नहीं है, जहां कोई हिडन पेवॉल एक्स पी सिस्टम नहीं है, एक गेम जो काफी वेल ऑप्टिमाइज्ड है, तो आपको शायद आपकी अपनी गेम जिसे आप ढूंढ रहे हैं मिल जाएगी। इसलिए इससे पहले कि मैं वीडियो को एंड करूं, मैं फिर से पूछना चाहता हूं, एक गेम को क्या चीज़ महान बनाती है? अगर आपको लगता है कि मैंने अपनी रिव्यू में जो पॉइंट्स बताया है वो आपके प्ले स्टाइल के साथ रेजोनेट करती है, तो आपको बेशक Monster Hunter Stories टू को खरीदना चाहिए। या अगर आप जे आर पी जीज में अपनी पहली कदम रखना चाहते हैं तो मैं इसे आपको सेल पे खरीदने की सलाह दूंगा। और हाँ, अब बारी आती है ब्लैक स्काईवर्ड गिव अवे की विनर की अनाउंसमेंट की, जो रैंडमली चुना गया था। वो है पेट वर्ल्ड। आपको बहुत बहुत मुबारक हो मेरे दोस्त। आप मुझे मेरी चैनल के अबाउट सेक्शन में जाकर मेरे ईमेल पे एक ईमेल कर दे। वेरिफिकेशन के बाद मैं आपको वो गेम की स्टीम कोड वापस ईमेल कर दूंगा। मैं एक पल लेना चाहता हूं और उन सभी को अप्रिशिएट करना चाहता हूं जिन्होंने गिव अवे में हिस्सा लिया। वैसे फॉलन नाइट की गिव अवे अभी भी एक्टिव है। आपको बस इतना ही करना है कि डिस्क्रिप्शन में मेरी रिव्यू लिंक पर क्लिक करके वीडियो पे कमेंट करना है कि आप क्यों इस गेम को खेलना पसंद करेंगे। Triple A gaming reviews, previews, analysis और one minute indie game reviews और वीकली गेमिंग न्यूज के लिए प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर दे। शुक्रिया।
You provide.